Hey hello guys, here is Wrestle Amol और आज हम देखने वाले हमारे Indian Giant Satnam Singh के कुछ अनोखे और खतरनाक रेसलिंग मूव्स। जी हाँ दोस्तों, Satnam Singh के कुछ रेसलिंग मूव्स बाकी रेसलर से काफी डिफरेंट है और ऐसे मूव्स कोई साधारण रेसलर कभी नहीं कर सकता। वैसे दोस्तों लंबे रेसलर्स को कुछ मूव्स देने में दिक्कत आती है, लेकिन Satnam Singh ऐसे रेसलर है कि वो कौन सा भी मूव बड़ी आसानी से दे सकते हैं और ये चीज उन्होंने खुद एक इंटरव्यू में बताई है। तो चलिए देखते हैं कौन से है वो रेसलिंग मूव्स जो Satnam Singh बड़ी अच्छी तरह से लगाते हैं। दोस्तों सबसे पहले आता है फ्लैप जैक। जी हाँ दोस्तों, इस मूव को ऑफिशियली फ्लैप जैक ही कहते हैं, लेकिन ये मूव Satnam Singh जरा अपने स्टाइल में देते हैं। वैसे दोस्तों मेरे हिसाब से इस मूव का नाम होना चाहिए हेलीकॉप्टर फ्लैप जैक, क्योंकि दोस्तों Satnam Singh यहाँ पे आगे वाले रेसलर को कंधे पे उठा के हेलीकॉप्टर जैसा गोल घुमा के आगे थ्रो करते हैं। फिर दोस्तों दूसरा और सबसे अनोखा रेसलिंग मूव है ड्रिबलिंग। दोस्तों आपने बास्केटबॉल की ड्रिबलिंग तो काफी बार देखी होगी, लेकिन Satnam Singh एक ऐसे रेसलर है जो अपने ओपोनेंट को ही बास्केटबॉल बना देते हैं। और दोस्तों अगर आपको पता नहीं तो बता दूं, Satnam Singh एक फॉर्मर प्रोफेशनल बास्केटबॉल प्लेयर हैं और शायद इसी वजह से वो इस मूव को इतना इजीली कर पाते हैं। मैंने तो दोस्तों ये रेसलिंग मूव पहली बार Satnam Singh के पास देखा है। अगर और कोई रेसलर ऐसा मूव यूज करता हो तो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिर दोस्तों आता है Satnam Singh का एक तगड़ा wrestling move vice grip. Vice grip का नाम सुन के आपको जरूर the great खली की याद आई होगी, क्योंकि the great खली बहुत ही तगड़ी वाइस ग्रिप लगाते थे, जिससे बटिस्टा जैसे खूंखार रेसलर्स भी नहीं बच पाए। ऐसा ही वाइस ग्रिप दोस्तों Satnam Singh भी लगाते हैं। वैसे दोस्तों अभी ये the great खली जैसा असरदार तो नहीं लगता, लेकिन वक्त के साथ साथ ये भी इसको मास्टर कर लेंगे। फिर दोस्तों आता है अगला रेसलिंग मूव जैक हैमर। वैसे दोस्तों जैक हैमर भी कोई साधारण रेसलिंग मूव नहीं है, एक काफी कम रेसलर्स यूज करते हैं, जिसमें कि रेसलर को पूरा उल्टा उठाना पड़ता है और बाद में स्लैम भी देना पड़ता है। लेकिन दोस्तों Satnam Singh ए रेसलिंग मूव भी काफी अच्छी तरह से देते हैं। इसके बाद आता है फ्लैप जैक। पहले जो था वो था हेलीकॉप्टर वाला फ्लैप जैक, ये भी थोड़ा वैसा ही है, लेकिन Satnam Singh इसमें रेसलर को गोल नहीं घुमाते, वो बस रेसलर को एक बच्चे के जैसे उठाते हैं और एक साइड को फेंक देते हैं। और दोस्तों Satnam Singh ये चीज इतना इजीली करते हैं कि देखने में काफी मजा आता है और ऐसे लगता है कि सामने वाला कोई रेसलर नहीं है बल्कि एक खिलौना है। फिर आता है दोस्तों क्रॉस बॉडी। क्रॉस बॉडी जैसे मूव्स तो काफी रेसलर देते हैं, लेकिन दोस्तों Satnam Singh double cross body भी देते हैं। जी हाँ दोस्तों, अकेले ही दोनों रेसलर पे भारी पड़ते हैं। और दोस्तों इसी का जैसा दूसरा एक मूव है चोक स्लैम, और ये तो काफी ज्यादा फेमस रेसलिंग मूव है और यहाँ पे भी Satnam Singh एक साथ डबल चोक स्लैम भी दे सकते हैं। तो दोस्तों ये थे Satnam Singh के कुछ तगड़े और असरदार रेसलिंग मूव्स। वैसे दोस्तों ये कुछ कॉमन रेसलिंग मूव्स भी देते हैं, जिनमें आते हैं chops, big boot, clothesline etcetera etcetera. Comment करके जरूर बताना कि आपको इन सब में से कौन सा रेसलिंग मूव सबसे ज्यादा इफेक्टिव लगा। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले एपिसोड में। वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, bye bye.